अब गुद्मॉर्णिंग दौस्तों मैं हूँ कुल्दीप और कुल्दीप टुटोरियल में आपका हार्दिक स्वागत हैं कर अपन बात कर रहे थे सब्द सब्द के प्रकार आज अपन सब्द के प्रकार की टोपिक को आगे बढ़ाएंगे और रचना के आधार पर सब्द कितने प्रकार के होते हैं अर्थ के आधार पर सब्दी कितने परदार के होते हैं कल प्रीवियस क्लास में अपने पढ़ा था तत्सम, तद्व, देशज, विदेशी सब्द, अर्भी, पुर्तगाली, प्रांसिसी, ये सारे सब्दे थे आज अपन लेगाएंगी रचना के आधार पर सब्दी आज है कॉपिक सब्दी है अपना रचना के आधार पर सब्दी दूज रहा है रचना के आधार रचना के आधार पर सब्दी के प्रदार सब्द के प्रदार के होते हैं तीन प्रदार के अब बात करेंगे तीन पहला रहेगा मूल या रूड सब्द है दूसरा क्या रहेगा योगिक ये एक नमबर रहेगा योगिक योगिक दिक हैं और तीसरा अपने रहेगा योग रोग योग रोग योग यह रहेगा तीसरा जो रचना के अदार पर तीन सब्द बताएंगा जो यह मूल सब्द यार रूड सब्द इसके टुकड़े नहीं कर सकते इसके क्या नहीं कर सकते टुकड़े नहीं कर सकते जो मूल सब्द होगा उसके टुकड़े नहीं कर सकते हैं संदी समास उपसर्ग प्रते के नियम नहीं लगते हैं इसके अंदर कि नहीं कि जो मूल सब्द होगा उसके अंदर संदी समा सुर्सद प्रते का कोई भी नियम लागू नहीं होता है और इसके टुकड़े भी नहीं कर सकते हैं जैसे की उदारण देख लो इसका जो statistically का अगरुण करेंगे तो क्या रहेगा से तरो तो कोई मतलकी टुकड़े नहीं होंगे झाइब इस प्रकाद के इनके टुकड़े नहीं कर सकते हैं और इसके अंदर संदी इसके अंदर कोई कोई संदी भी अगहर्भ कोई संदी नहीं है कोई उसर्व नहीं है कोई प्रते भी नहीं लगावा है तो यह क्या है मूल साथ हैं दूसरा हैं अपने योगी कि योगिक में क्या होगा किये जा सकते हैं। और इसमें संधी समास उपसर्भ प्रता आधि लगते हैं। कि अभर्षां कि संधी से अभर्षां कि तो कि ठीक अगी म은 इसцंधी समास उपसर्व प्रताै लगते ह। योगिक जो सब्द बनेगा, योगिक दो सब्दों से मिलकर बनेगा, उपसर्द से बनेगा, प्रते से बनेगा, संदी से बनेगा, समास से बनेगा, तो इसके अंदर इस सब्द का प्रियोग होगा, तो वो क्या किलाएंगे योगिक सब्द किलाएंगे, जैसे की संदी वाला देखलो, विद्याधन आले, विद्याले, ये सब्द संदी से बनाए, विद्याधन आले, विद्याले, समास का देखलो, रसोई घर, रसोई के लिए घर, ठीके न, ये हो गया समास, उपसर्थ भी देखलो, को वीयेँ पूर्दक से सब्ध क्या बनेगा वी जए के अंदर क्या बना कि या वी ज पूर्टे क्वी देख लिए न लिए कि ना कि अन्याराइस कि दो क्या दर बन जया पर्टे । सब्सक्राइब करते हैं योग होता है कि योग होता है कि योग होता है योग योग रूट जो सब्द होंगे उनके अंदर एक तो योग होगा दूसरा इनका अर्थ रूट हो जाता है इनका जो अर्थ होगा वो रूट हो जाता है इनका अर्थ रूट हो जाता है योग रूट जो सब्द होंगे इनका जो अर्थ होगा वो रूट हो जाता है यह संदी समास उसर प्रते का इसके अंदर भी प्रियोग होता है संधी समास, संधी समास, उपसर्ग, प्रते कापड़ योग, उपसर्ग, उपसर्ग, प्रते भी लगेगा, संधी भी होगी, समास भी होगा, उपसर्ग, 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 प्रते भी लगेगा, संधी भी होगी, समास भी होगा, और इनका क्या हो जाएगा, इसका जो अर्थ होता है, वो रूड हो जाता है, रूड होने बहु ब्रीगी समाज के उदार अने जैसे कि लम्बोदर कि हम पूल 員ोडर का क्यार दोत मुळों है योगरूड हो गया है यह सब्द क्या हो गया योग गुरूड हो गया दामोदर का मतलग क्या होता है क्रिश्ण दामोदर का मतलग क्या होता है क्रिश्ण तो यह क्रिश्ण सब्द क्या हो गया योग गुरूड हो गया पंकच जो की चड़ पे उत्मल होता है कमल चार पाई तो इस प्रकार यह क्या ह योग रूरी सब्द हो जाएंगे लिखो इनको फिर बात करते हैं अर्थ क्या आदा है अब बात करते हैं अब उैसर्व किसया अर्थ के आदार पर सब्द के प्रकार अर्थके आदार पट इसरा और कि अपकी आदार सब्द कित्य सब्दब्रकार कोई फेश allora उह यह सब्दि अपर प्रकारत होँगे अवाचक लक्षक और वह नचकश वेच्छक अवाचक वाजक लक्षक और वेंजक तीसरा क्या है वेंजक अर्थ के अदार पर सब्द तीन पर कहा क्यों होते हैं वाजक सब्द लक्षक और वेंजक क idg कि अदर एक लक्षया लक्षे बादित समंधित अर्थ यानि रूड JULी प्रयोजन से समंधित लोकुकत या मुअ और यांगी की तरह होगा है तुअपन भीते हैं किसका क्यल होगा वाजक मुख्या आउर्त मुख्यार्थ या वाच्यार्थ इसको बन वाच्यार्थ भी कह सकते हैं मुख्यार्थ या वाच्यार्थ या अभी देयार्थ अभी देयार्थ अभी देयार्थ यानि संकेतिक अर्थ होता है इसका क्या अदा है संकेतिक अर्थ होता है दूसरे बात करते हैं लक्षक के अंदर ये एक, दो, तीन लक्षक के अंदर के होगा मुख्यार्थ बाधित होता है लेकिन मुख्यार्थ से समंदित अर्थ होता है मुख्यार्थ बाधित होगा इसके अंदर मुख्यार्थ बाधित मुख्यार्थ इसके अंदर बाधित होगा लेकिन मुख्यार्थ से समंधित अर्थ मुख्यार्थ से संबंधित अर्थ जो लक्षक के अंदर होगा, वो मुख्यार्थ बादित होगा, लेकिन क्या होगा, मुख्यार्थ से बादित, लेकिन मुख्यार्थ से समंधित, लेकिन मुख्यार्थ से समंधित अर्थ, रुडी प्रियोजन, रुडी या प्रियोजन, प्रेजन के अर्थ में काम में लिया जाए ठीके और इसके अंदर क्या होगा ये लोकोक्ति या मुहाउरे के जैसा होगा लोकोक्ति या मुहाउरे लोकोक्ति या मुहाउरे और जो इसके अंदर सब्सक्ति होगी वो क्या होगी सब्ध सब्ध क्या कहलाएगी इदर लिख देते हैं सब्ध सब्ध इसके अंदर सब्ध सब्ध को जोगी वाचियाट में अभीदा सब्ध सब्ध अभीदा इसके अंदर होगी अभीदा सब्ध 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 और इसके अंदर क्या होगी लक्षणा इसके अंदर क्या होगी लक्षणा ठीक है आम इसकी बात करते हैं वेंजक की इसमें क्या होदा है मुख्यार्थ बादित होदा है और मुख्यार्थ से पूरी तरह छोड़ा जाता है मुख्यार्थ इसके अंदर क्या होगा मुख्यार्थ जो मुख्यार्थ होगा सब्द का वो तो होगा बादित और मुख्यार्थ से पूरी तरह छोड़ा जाता है मुख्यार्थ को पूरी तरह छोड़ देंगे यहां पर मुख्यार्थ बादित होगा मुख्यार्थ से कोई लेना देना नहीं है मुख्यार्थ को पूरी तरह छोड़ दिया जाएगा और अलग-अलग समय में अलग-अर्थ होगा थीके अलग-अलग समय के अंदर इसका अर्थ भी बदलता रहेगा तो इसके अंदर सब्द सक्ति कौन सी होगी इसके अंदर सब्द सक्ति होगी वेंग्यार्थम वेंजना सब्द सक्ति वेंजना सब्द सक्ति इसके अंदर होगी वेंजना इसके अंदर लक्षना और इसके अंदर अभीदा सब्द सक्ति होगी ठीके वापस अपन बात करते हैं जैसे इसके example लेके देखते हैं, अभी दागा, अभी दागा example देखते हैं, जो वाचक होगा, इसके अदर क्या होगा, मुख्य अर्थ होगा, इसके अदर क्या होगा, मुख्य अर्थ होगा, इसके अदर क्या होगा, मुख्य अर्थ, जैसे कि नौकर ने गज लाकर दिया, नौकर न गज लाकर दिया नौकर ने गज लाकर दिया यानि कि इसका मुख्य अर्थ ही निकल रहा है गज इसका मतलब क्या है नौकर और गज नौकर ने गज लाकर दिया यानि कि यहाद ही लेकर आया इसमें मुख्य अर्थ क्या है नोकर ने गज लाकर दिया दूसर देखो इससे समझ में नहीं आया तो एक और एकजामपल देख लो आपको समझ में आ जाए राजा ने सेनिक से गज मंगवाया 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 मुख्य अर्थ हाथी गज का मतलब क्या होता है हाथी राजा ने शेनिक से क्या मंगवाया हाथी कुमार गदे पर मिट्टी डोता है कुमार गदे पर कुमार क्या है और मिट्टी कुमार गजल्दे पर मिट्टी तोता है। मुख्य अर्थ है इसका मुख्य अर्थ ही है न ये लक्षक की बात करते है लक्षक लक्षक का मतलब क्या होता है मुख्य अर्थ बादित होता है इसके अंदर क्या होता है मुख्य अर्थ तो बादित होता है मुख्य अर्थ से कोई लड़ा दे हैं या वो प्रयोजन के अंदर आ रहोगा यानि कि वो योग रूड सब्द हो जाएगा लोगवक्ति और मुहावरे के जैसा जिसका लक्षन होगा ठीक है और जिसमें तुलना जिससे तुलना हो वो लक्षना है जिसके अंदर तुलना हो तो वो क्या है लक्षना सब्द सकती है इसके उधारण भी देख लेते हैं प्यारे मोहन गदा है प्यारे मोहन गदा है गदा क्या है उसकी उक्मा है प्यारे जो मोहन गदा को क्या उसकी तुलना की गई है मोहन की तुलना किससे की गई है गदे से तो इसके तुलना की गई है किससे की गई है सिवाजी सेर है यानि कि सिवाजी की तुलना की गई है किससे की गई है सेर से की गई है तो यहाँ पर क्या होगा लक्षणा सब्द सकती होगी अब यह वाला देख लेते हैं वेंजना वेंजना के अंदर क्या होगा वेंजना के अंदर क्या होगा अलग अलग समय के अंदर अलग अर्थ निगलेगा और वेंजना किसी को संभोधित नहीं करते हैं किसी को संभोधित नहीं करते हैं किसी को संभोधित नहीं करते हैं कि वेंजब वेंजब होगा वेंजबना सब्धिसक्ति के अंदर किसी को संबोधित नहीं करते हैं जैसे साम हो गई इसका आपस्या होगा साम हो गई मुख्य अर्थ तो बादी थे और मुख्य अर्थ से पुरी तरह छोड़ दिया जाए साम हो गई, साम हो गई का मतलब यहां पर साम से नहीं है, साम हो गई, यानि कि बहुत लेट हो गया है, साम हो गया है, चार बजगे, चार बजगे, ठीक है न, बड़ती आ गई, बड़ती आ गई का मतलब क्या होगा, कि वही, अब आलस छोड़ दो और पड़ाई के अंदर जोट जाओ, ठीक है, आज की नहीं इतना है काफी हो,